नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं rcn News. आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी खबर के बारे में। अभी की बड़ी खबर क्या है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है दैनिक रोजगार समाचार दो फरवरी। आज के विभिन्न समाचार पत्रों में आपसे संबंधित कई खबरें छपी हुई हैं जो कि आपके लिए अति महत्वपूर्ण है, इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, जिससे आपके दोस्तों को भी जानकारी प्राप्त हो सके। अगर आप इसी प्रकार की जानकारी चाहते हैं, आप चाहते हैं कि समय समय पर आपको सही और सटीक जानकारी मिलती रहे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, ऑल पर सेलेक्ट कर दें, जिससे हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए, वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएँ। तो आइए पहली खबर के बारे में जान लेते हैं। पहली खबर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018 को लेकर है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एलटी ग्रेड 2018 की चयनित अभ्यर्थियों की फाइल सत्यापित करके शिक्षा निदेशालय भेजनी शुरू कर दी है। सोमवार को हिंदी पुरुष के 421 अभ्यर्थियों की फाइल निदेशालय भेजी गई है, जबकि हिंदी महिला अभ्यर्थियों की फाइल मंगलवार को भेजी जाएगी। यहाँ पर महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है कि सामाजिक विज्ञान पुरुष व महिला दोनों चयनितों की फाइल एक सप्ताह के अंदर निदेशालय भेजने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। अगली खबर है निजीकरण को लेकर। देश में सब कुछ बिक रहा है, आखिर देश में क्या रहेगा, सरकार के हाथों में क्या रहेगा, यह सबसे बड़ा सवाल है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि सरकार ने एयरपोर्ट, सड़क, बिजली, ट्रांसमिशन लाइन और वेयर हाउस बेचने का फैसला किया है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि सरकारी संपत्तियों के अलावा दो सरकारी बैंक, एक जनरल इंश्योरेंस कंपनी भी बिकेगी, बीपीसीएल का निवेश होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कई सरकारी कंपनियों की विनिवेश की बड़ी घोषणाएं, रेलवे बेचेगी डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। यहाँ पर लिखा हुआ है कि एयरपोर्ट्स के अगले चरण की बिक्री जल्द, गेल, आईओसी, एचपीसीएल की पाइपलाइन एसेट भी बिकेगा। तो सब कुछ बिक रहा है तो देश में बच क्या रहा है? आप लोग अपनी राय दें, क्या ऐसा होना चाहिए? और जितने भी लोग वर्तमान सरकार के सपोर्टर हैं वह भी अपनी राय दें, क्या सरकार के द्वारा जो किया जा रहा है वह सही है या गलत है। अगली खबर है, प्रधानमंत्री ने कहा कि दिल में है किसान और गांव में। मेरा प्रधानमंत्री जी से एक सवाल है कि आपने जो कृषि कानून बनाया है किसके कहने पर बनाया है? दूसरा सवाल, क्या कृषि कानून किसानों के हित में है? अगर किसानों के हित में है तो किसान आंदोलन क्यों कर रहे हैं? तीसरी बड़ी बात, अगर किसान मांग कर रहे हैं कि कृषि कानून को रद्द किया जाए तो आखिरकार आप क्यों नहीं रद्द कर रहे हैं, इसका क्या कारण है? आप देशवासियों को भरे मंच से बताएं कि इस कारण से हम कृषि कानून को रद्द नहीं कर रहे हैं। अगली खबर है कि स्पाट सीट पर दाखिला लेने वाले सामान्य छात्रों को छात्रवृत्ति नहीं, शासन का फैसला, पुराने छात्रों को पाठ्यक्रम पूरा होने तक मिल, मिलता रहेगा योजना का लाभ। यहाँ पर बताया गया है कि यूपी बोर्ड बनाएगा आठ हजार चार सौ सत्तानवे परीक्षा केंद्र।
अगली खबर है कि बैंक डूबा तो तत्काल मिलेगी पाँच लाख तक का बीमा राशि, बैंक के लाइसेंस रद्द होने का नहीं करना होगा इंतजार। छह फरवरी को देश भर में किसानों का चक्का जाम, सभी हाईवे करेंगे बंद। तो छह फरवरी को चक्का जाम होने वाला है देश भर में और भारी तादाद में किसान इसमें भाग लेंगे। अगली खबर है कि केंद्र सरकार निजी हाथों में सौंप सकती है खेल स्टेडियम को। आप बताइए कि अब खेल स्टेडियम भी नहीं बच रहा है। देखिएगा एक दिन देश में कुछ नहीं बचेगा, सब प्राइवेट हो जाएगा। यहाँ तक विभाग भी प्राइवेट ना हो जाए तो उसमें दो राय नहीं। अगली खबर है कि एल्टीग्रेट हिंदी पुरुष वर्ग की फाइलें निदेशालय को भेजी। कला में अर्हता की विवाद पर यूजीसी एनसीटीई ने स्पष्ट की स्थिति। अगली खबर है कि दो सरकारी बैंकों का होगा निजीकरण, जैसा कि अभी मेरे द्वारा आपको बताया गया है। अगली खबर है कि बढ़ने की बजाय घट गया अनुदेशकों का मानदेय। आपको बता दें कि बेसिक शिक्षा विभाग के उच्च प्राथमिक स्कूलों में तैनात अनुदेशकों का मानदेय बढ़ने की बजाय घट गया है। अभी तक उन्हें आठ हज़ार चार सौ सत्तर रुपये मानदेय मिल रहा था, मगर अब उन्हें सात हज़ार रुपये ही मिलेंगे। तो अब तक की सबसे बड़ी खबर है, इस सरकार में बढ़ नहीं रहा है कुछ, सब कुछ घट रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि तकनीकी सहायकों की भर्ती में समा समानीकरण प्रक्रिया को चुनौती, यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है। मामला हाईकोर्ट में विचाराधीन है। इलाहाबाद हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करके विद्युत विभाग में तकनीकी सहायकों की भर्ती में अर्हता परीक्षा को समानीकरण प्रक्रिया को चुनौती दी गई है। याचिका पर कोर्ट ने राज्य सरकार व विद्युत सेवा चयन आयोग से जवाब मांगा है। याचिका की अगली सुनवाई 18 फरवरी 2021 को निर्धारित की गई है। अगली खबर है डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर परीक्षा को लेकर, डीएलएड चतुर्थ सेमेस्टर परीक्षा आज से। अगली खबर है पीसीएस को लेकर, और पीसीएस के इंटरव्यू में पूछे कैसे काम करती है वैक्सीन, साक्षात्कार के लिए बुलाए गए 119 अभ्यर्थी। तो कोरोना वैक्सीन कैसे काम करती है इसके संबंध में जानकारी मांगी गई थी। अगली खबर है असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की स्क्रीनिंग परीक्षा 17 अप्रैल से स्टार्ट होगी। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई। बताया गया कि प्रदेश के राजकीय महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर भर्ती के लिए स्क्रीनिंग परीक्षा 17 अप्रैल को एक सत्र में सुबह 11 बजे से दोपहर 1 बजे तक प्रयागराज एवं लखनऊ में आयोजित की जाएगी। अगली खबर है कि दिव्यांगों के धरने के 50 दिन पूरे नहीं सुना, सुनी गई मांग। तो इस सरकार में मांग नहीं सुनी जाती, आप कितना भी धरना दे दो, किसान लाखों की तादाद में है, उनका कुछ नहीं हो रहा है, तो आप 50 की तादाद में हैं, आपका क्या होगा।
संख्या अधिक होनी चाहिए और लंबे समय से आप, लंबे समय तक आपको संघर्ष करना पड़ेगा, तभी आपको इसका लाभ मिल सकता है। वैसे वर्तमान सरकार में कितना धरना प्रदर्शन कर लो, कुछ भी कर लो, उसका कुछ भी असर नहीं पड़ता है। क्यों नहीं असर पड़ता है, इसका कारण आप लोग जानते होंगे, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं है। जो दिव्यांगों ने धरना प्रदर्शन किया है, जो अपनी मांग कर रहे थे चार फीसदी आरक्षण को लेकर, सरकार उस पर मौन बैठी हुई है और चार फीसदी आरक्षण देने के प्लान में नहीं है। अगली खबर है, यूपीपीसीएस साढ़े आठ हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन में की गलती, फोटो में हस्ताक्षर त्रुटिपूर्ण, आठ फरवरी तक मिला संशोधन का मौका। तो आप आठ फरवरी तक संशोधन कर सकते हैं फॉर्म में। अगली खबर है कि रिक्त पदों पर जल्द भर्ती की मांग उठी। यहां पर बताया गया है कि शिक्षकों ने प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन अपर जिलाधिकारी को दिया। यहां पर लिखा हुआ है कि अनुसूचित जात जनजात वर्ग के रिक्त पदों पर भर्ती की मांग को लेकर SC ST basic teacher welfare association ने प्रधानमंत्री व मुख्यमंत्री को संबोधित ज्ञापन एडीएम को दिया। पदाधिकारियों ने शिक्षकों की उत्पीड़न का भी आरोप लगाया। यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई। बताया गया है कि शासनादेश जारी किया जाए, कहा गया है पदोन्नति में आरक्षण का शासनादेश जारी किया जाए। शिक्षकों व सरकारी सेवकों को पूर्व में दिए गए पदोन्नति आदेश को तत्काल निरस्त करते हुए पूर्व पद पर तैनाती देते हुए सभी लाभ दिए जाएं। शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में अनुसूचित जनजाति के एक हजार एक सौ तेरह रिक्त पदों को जल्द भरा जाए। ज्ञापन देने वालों में अनिल दिवाकर, राजेश भारती, विमल आदि लोग मौजूद थे। अगली खबर सीटेट पेपर को लेकर है। सीटेट का पेपर वायरल हो गया है। अब सीटेट की परीक्षा रद्द होगी या नहीं, यह सबसे बड़ा सवाल। इसके संबंध में आज जानकारी करने के बाद मैं आपको अवगत कराऊंगा। मैं आपको बता दूं कि केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा की पहली पाली शुरू होने से कई घंटे पहले चारों सीरीज के प्रश्नपत्र और उनके उत्तर इंटरनेट मीडिया पर वायरल हो गए। परीक्षा देकर केंद्रों से बाहर आए परीक्षार्थियों ने वायरल से मूल प्रश्न पत्र का मिलान किया तो वह हूबहू निकला। तो आखिरकार सीबीएसई का इस पर क्या कहना है, मैं आपको बता दूं कि सीबीएसई के क्षेत्रीय अधिकारी करनैल सिंह ने मीडिया से बातचीत के लिए खुद के अधिकृत न होने का हवाला देकर पल्ला झाड़ लिया। वहीं जिले में परीक्षा के संयोजक लिटिल फ्लावर स्कूल के प्रधानाचार्य पीएल जैसे ने फोन नहीं उठाया। तो आखिरकार यह क्या मामला है और इस मामले का समाधान कैसे होगा, तो इस मामले का समाधान पेपर रद्द करके होगा। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण जानकारी दी गई डीएलएड को लेकर। स्क्रूटनी के लिए तीस दिन में करें आवेदन। अगर आप एक सेमेस्टर में फेल हो गए हैं, अगर आपका बैक आ गया है, तो आप सौ रुपये का शुल्क जमा कर सकते हैं पीएनपी के नाम, नाम पीएनपी के सचिव के नाम, और तीस दिन के अंदर आपको सौ रुपये का शुल्क जमा करना होगा और आप अपने कापियों का स्क्रूटनी करा सकते हैं, आप अपने कापियों का पुनर्मूल्यांकन करा सकते हैं। हो सकता है कि आपकी किस्मत चमक जाए, आपने सही लिखा होगा तो आप पास हो जाएंगे। तो आप जरूर इसका लाभ उठाएं। आपके पास समय नहीं है। यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ कि परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने कहा कि यदि किसी प्रशिक्षु को किसी भी विषय की उत्तर पुस्तिका का स्क्रूटनी करानी है तो रिजल्ट घोषित होने की तारीख से 30 दिन के अंदर संबंधित डाइट में आवेदन करना होगा। प्रशिक्षु अधिकतम दो विषयों में ही स्क्रूटनी करा सकता है। तो आप लोग इसके लिए सौ रुपये का बैंक ड्राफ्ट सचिव के नाम से देंगे। स्क्रूटनी केवल एक बार होगी या नियम प्रायोगिक कार्य के लिए मूल्यांकन पर लागू नहीं होगा। तो आगे किसी भर्ती के संबंध में जानकारी मिलेगी तो इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।